Hello student, so welcome back to channel Study Milan. और आपको पता है कि आपकी बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर की मैं केमिस्ट्री करा रहा हूँ, जिसमें यूनिट सिक्स में आपको करा रहा हूँ। इससे पहले कि मैंने सभी यूनिट्स कंप्लीट करा दी हैं, अपने लोगों ने नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा। ठीक है, अगर आपको नोट्स चाहिए तो इसका नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा और आप जाके लिंक से भी चेकआउट कर सकते हैं। तो लेक्चर इलेवन है और ये आपकी लास्ट वीडियो है, इस चैप्टर की मैं लास्ट वीडियो आपकी करा रहा हूँ। ओके, तो ये हमारा steriochemistry यूनिट त्रिविम रसायन, सभी के सभी अच्छी तरीके से मैं नोट्स आपके तैयार करें, जिस हिसाब से मैं इसमें पढ़ा रहा हूँ सेम आप नोट कर लीजिए, अच्छे से आपका तैयार हो जाएगा। ठीक है, फुल कंप्लीट सिलेबस मैं आपका कराऊंगा, आपकी दो यूनिट्स बस बची हैं इसमें, बाकी पूरा कंप्लीट मैंने आपका करा दिया। तो कंफर्मेशन, संरूपण और विन्यास या अभिविन्यास क्या होता है, इसके बारे में अंतर है जो पूछा जाता है वो है very short sorry short question में आता है, तो मैं सोचा आपको इसको भी करा दूँ। तो इसके चार पॉइंट्स लिख लीजिए, बहुत हैं, काफ़ी हैं चार पॉइंट्स आपके लिए, तो उनको नोट कर लीजिए। पहला होता है कि एल्केन में कंफर्मेशन बात करें, संरूपण की बात कर रहे हैं कि एल्केन में सी डैश सी मतलब C carbon single bond carbon sigma bond के, अब सिंगल बॉन्ड है तो आपको सिग्मा बॉन्ड तो आएगा ही, कि अक्ष के चारों ओर घूर्णन करने पर प्राप्त असंख्य व्यवस्थाओं को संरूपण कहते हैं। ये हमारी परिभाषा भी होगी, अगर पूछा जाए कि संरूपण की परिभाषा क्या है तो आप यहाँ से लिख सकते हैं। कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है कि डबल बॉन्ड या अणु के रिंग के चारों ओर परमाणु या समूह की त्रिविमीय व्यवस्थाओं को अभिविन्यास कहते हैं। जो उसकी त्रिविमीय स्टीरियो में जो व्यवस्था होती है उसे हम अभिविन्यास कहते हैं या विन्यास कहते हैं। सेकंड पॉइंट देखेंगे कि कंफर्मेशन को आसानी से एक दूसरे में परिवर्तित किया सकता है। हम इसको क्या है, आसानी से एक दूसरे में परिवर्तित कर सकते हैं, किसको, संरूपण को। लेकिन और ये परिवर्तन रूम टेम्परेचर भी हो सकता है, रूम टेम्परेचर भी हो सकता है, मतलब नॉर्मल टेम्परेचर पर भी हो सकता है आपका। लेकिन जो हमारा कॉन्फ़िगरेशन होता है, कॉन्फ़िगरेशन को हम आसानी से एक दूसरे में चेंज नहीं किया सकता है, इसको हम आसानी से एक दूसरे को चेंज नहीं कर सकते। तो अभी तो आपने दो पॉइंट्स पर लिए, किसके, कन्फर्मेशन के, कॉन्फ़िगरेशन के। थर्ड है, एक अणु के असंख्य संख्या में कन्फर्मेशन हो सकते हैं। इसका मतलब ये है कि एक अणु से हम असंख्य संख्याओं के जो कन्फर्मेशन है उसको फाइंड कर सकते हैं। ये हमारा थर्ड पॉइंट हो गया। ठीक है, इनका क्या मतलब कि एक अणु का केवल एक ही कॉन्फ़िगरेशन हो सकता है, मतलब एक अणु का एक ही विन्यास हो सकता है और विभिन्न अणु के विभिन्न कॉन्फ़िगरेशन विन्यास हो सकते हैं। तो नॉर्मल सी बात है, जब ज़्यादा अणु होंगे तो ज़्यादा विन्यास होंगे। विन्यास के बारे में आपने पहले ही पढ़ा होगा, इलेवन ट्वेल्थ में ही पढ़ा होगा, और स्टार्टिंग में भी आपको मैंने विन्यास के बारे में समझाया। संरूपण के बारे में पहले ही मैंने जो लेक्चर आपके पहले के थे एट नाइन टेन उनमें समझा दिया, तो आपको कोई भी एक्स्ट्रा ज़रूरत नहीं है पॉइंट्स को समझाने की। ठीक है, आपने इतना ही कंप्लीट कर लिया। एक फोर्थ पॉइंट हम समझेंगे, फिर आपको कंप्लीट हो जाएगा कैसे इसको करना होता है। तो फोर्थ पॉइंट हमारा कंफर्मेशन में परिवर्तन सी सिंगल बॉन्ड सी मतलब सिग्मा बॉन्ड के रोटेशन के कारण हो सकता है। इसका हम रोटेशन करते हैं, रोटेशन के बारे में डी और एल, आपको एल और डी रोटेशन को मैंने समझाया था, ये वही हमारा काम करेगा यहाँ पे। ठीक है, फोर्थ पॉइंट इसमें है कि कॉन्फ़िगरेशन में परिवर्तन बॉन्ड के बनने व टूटने से होता है।
ठीक है, फिर हमारा फ्लाइंग बेस फॉर्मूला, ये आपके इंपॉर्टेंट है, ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, तो मैंने सोचा ये भी आपको करा देता हूँ। फ्लाइंग वेज फॉर्मूला ये क्या होता है कि कार्बनिक अणुओं की त्रिविमी संरचना का द्विविमी समतलीय संरचना के रूप में, मतलब हम त्रिविम संरचना को किसमें, द्विविमी संरचना में परिवर्तित करते हैं या व्यक्त करने की विधि को हम फ्लाइंग वेज फॉर्मूला कहते हैं। मतलब त्रि त्रिविम का मतलब क्या होगा, स्टेरियो, उस त्रिविम संरचना को हम द्विविमी संरचना में बदलने की विधि को हम क्या होते हैं, फ्लाइंग वेज फॉर्मूला कहते हैं। फ्लाइंग वेज फॉर्मूला में समूह तथा प्रतिस्थापियों की व्यवस्था को दो प्रकार से प्रदर्शित किया जा सकता है। हमारा सॉलिड बेस द्वारा प्रदर्शित बॉन्ड कागज के तल या बाहर या ऊपर प्रतिस्थापीय समूह को प्रदर्शित करता है। मतलब सॉलिड बेस हमारा होता है वो क्या करता है कि हम कागज पर अगर द्विविमी संरचना बना रहे हैं तो उसका तल जो है वो बाहर की ओर या ऊपर की ओर प्रतिस्थापीय समूह को प्रदर्शित करता है, जबकि लाइट वेज होता है हमारे कागज के तल के नीचे प्रतिस्थापीय समूह को प्रदर्शित करता है। ठीक है, ये हमारी इसकी हल्की सी पॉइंटनेशन है कि जो फ्लाइंग वेज फॉर्मूला है किस तथ्य पर आधारित है हमारा। ओके, फिर है ग्लिसरल्डिहाइड को फ्लाइंग बेस फॉर्मूला के द्वारा निम्न प्रकार प्रदर्शित किया जाता है। अगर हम ग्लिसरल्डिहाइड को फ्लाइंग बेस फॉर्मूला को या के द्वारा समझें तो हम किस टाइप से इसको समझ सकते हैं। देखो C H O H C C H O ये हमारा होता है ग्लिसरल्डिहाइड का फॉर्मूला। तो सी एच हमारा जो जुड़ा हुआ है इन पॉइंटों से, इस टाइप से पॉइंट लगा देंगे आप सीधे सीधे, मैंने तो टोटल लगा दी लेकिन आप सीधे सीधे लगाइएगा। तो होता है बॉन्ड बिलो the paper, मतलब बॉन्ड जो है हमारा किसके पेपर के नीचे, हम द्विविमी संरचना की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, याद रखिए द्विविमी संरचना की बात कर रहे हैं यहाँ पे, स्टेरियो की नहीं, त्रि त्रिविमी संरचना की बात नहीं कर रहे हैं। और ओ एच हमारा जो होता है नीचे की ओर, उसको बोलते हैं bond above the plane of paper, मतलब ऊपर की ओर, bond above the plane, plane के ऊपर कार्बन कार्बन, ये आपके दोनों बॉन्ड हैं जो सिग्मा सिग्मा बॉन्ड को रिलेट कर रहे हैं यहाँ पे। तो चैनल को आपको कर देना सब्सक्राइब, आपको नोट्स चाहिए हैंड रिटन नोट्स, तो मुझे कॉन्टैक्ट करना है nine four double one double zero nine one one zero पर, यहाँ से मैं आपको फुल्ली नोट्स प्रोवाइड कराता हूँ। ठीक है, so thanks for watching video and आपसे रिक्वेस्ट चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट यूनिट आपकी शायद मेरे ख्याल से एट तो रह गई है, वो आपको कंप्लीट करना है, एक आपकी यूनिट और रहेगी, दोनों की दोनों मैं आपको कंप्लीट कराऊंगा। ठीक है, नो टेंशन, बिल्कुल इंपॉर्टेंट चीज़ों को मैं यहाँ पे कराता हूँ।